Hello everyone, welcome back to our channel English Madhyam. English Madhyam के प्लेटफॉर्म पे हम editorial based practice exercises solve कर रहे हैं, ठीक है। उसी सीरीज़ में आज का ये सेशन है। ओके, तो स्टार्ट करते हैं आज का session with thought of the day, that is don't procrastinate, later is too late, just start today. यानी कि कोई भी चीज़ है वो कल के लिए या बाद में कर लूँगा, इस चीज़ के लिए टालो मत, है ना, टालने की आदत मत डालो, क्योंकि बाद जो है कि कल कर लूँगा या बाद में कर लूँगा वो बहुत देर भी हो सकती है, है ना। हो सकता है कि हमने आज कोई चीज़ टाली, फिर बाद में मुझे ध्यान में भी नहीं रही और मेरे एग्ज़ाम डेट्स आ गई और एग्ज़ाम के टाइम पे वो पढ़ने का टाइम नहीं रहा। तो आज ही शुरुआत करो, जो आपने आज सोचा है उसको आज ख़त्म कर दो, ठीक है। सो कर लो। आपने सोचा है कि मुझे आ, ये कुछ नई एक रेसिपी ट्राई करनी है, सामान लेकर आओ, कर लो, बना लो, ठीक है। क्या पता कल को आपका मूड बदल जाए या फिर आपको उस रेसिपी के बारे में कोई ऐसी चीज़ पता चल जाए जो आपका मन ही ना करे वो बनाने का, है ना। कुछ उसका इतिहास हो या फिर कुछ उसमें जो इंग्रेडिएंट्स डलते हैं they are not good for health, आपको शायद ये पता चल जाए और आप बड़े हेल्थ कॉन्शियस हैं। तो आज आपने फिर आपके लाइफ में ये रह जाएगा कि यार सोची थी, काश उस दिन ट्राई कर ली होती तो एटलीस्ट टेस्ट तो पता चलता, ठीक है। तो कोई भी चीज़ है आप उसको प्रोक्रेस्टिनेट ना करें, बाद के लिए मत टालें, बिकॉज बाद जो है वो कभी आता नहीं है, ठीक है। तो आज जो मौका मिला है आज ही आपके हाथ में, कल तो वैसे भी ये गारंटी नहीं है कि आप हम आप कल हैं या नहीं है, क्या है, है ना। तो इस बात को ध्यान में रखिए और जो भी मौका मिलता है उसको पूरे तरीके से यूटिलाइज करिए, ठीक है। तो आज का एडिटोरियल है इंडियन बॉक्सिंग को लेकर, ठीक है। अभी बोल इन्होंने बताया कि पाँच साल पहले जब मैरी कॉम ने इंडिया में दिल्ली में बॉक्सिंग से अलविदा किया था, विदाई ली थी, तो वो उनने क्या किया था, उन्होंने उस टाइम पे सिक्स्थ वर्ल्ड चैम्पियनशिप का गोल्ड जीता था अपना, ठीक है। और उस टाइम पे यानी कि वो अपने करियर की एकदम पीक पे थी जब उनने वो चीज़ छोड़ी थी, और उनका दो दशक लंबा यानी कि बीस साल लंबा जो करियर रहा उसमें उन्होंने एक विमेन बॉक्सिंग के लिए रास्ता तैयार कर दिया, ठीक है, कि अब जो नेक्स्ट विमेन बॉक्सर आएंगे उनको कुछ हर्डल से नहीं गुजरना पड़ेगा, उनको कुछ नया ये नहीं करना पड़ेगा कि यार लड़कियां खेलते नहीं हैं या लड़की होके तुम बॉक्सिंग करोगी, ऐसी चीज़ें नहीं सुननी पड़ेंगी। बिकॉज मैरी कॉम ने एक परचम लहरा दिया इंडिया का, सिक्स वर्ल्ड चैम्पियनशिप गोल्ड जीते हैं उन्होंने, विच मीन्स उनने एक बहुत अच्छा एक बेंचमार्क सेट कर दिया, बेंचमार्क तो सेट किया ही किया, रास्ता ज़रूर खोल दिया, ठीक है। तो उसी के चलते बात बताएगी, उसी के चलते बताएगा कि आज की डेट में नीटू नीतू घंघस जो है 22 साल की 48 केजी कैटेगरी में, जिसमें मैरी कॉम ने बहुत ज़्यादा मेडल जीते, उसमें उन्होंने अपना पहला वर्ल्ड मेडल जीता है गोल्ड, ठीक है। और इसी की तरह जो स्वीटी बोरा है जो कि 81 कैटेगरी में मतलब एक्सपीरियंस होल्डर है, नीतू का ये फ़र्स्ट टाइम था, उनका पहला मेडल है, जो स्वीटी है उनका ये दूसरा मेडल है, ठीक है? उनका भी पहला मेडल, लेकिन वो एक्सपीरियंस्ड है, ओके? और इसी तरह से नॉर्थ ईस्ट को रिप्रेजेंट करने वाली लवलीना बोरगोहेन जो हैं, उन्होंने भी 75 केजी कैटेगरी में गोल्ड जीता, ओके? इसके अलावा बताया गया कि हालाँकि ये सब तो जीत रहे थे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो इमर्जिंग एकदम उभरता हुआ सितारा सामने आया वो थी निखत जरीन, ठीक है, जिन्होंने अपना सेकेंड वर्ल्ड चैंपियनशिप गोल्ड जीता है संडे को, ठीक है। बहुत बेहतरीन उम्दा वर्ल्ड क्लास बॉक्सर है इंडिया के इस वक्त के इंडिया की अचीवमेंट्स में। और दूसरी चीज़ ये कि पिछले साल की जो उनकी जीत थी ना, उसमें बड़ा हाथ था उनकी जो हर्डल्स रहे लाइफ में, उन्होंने कैसे अपने आप को उन हर्डल से निकाला, उनकी लाइफ की जो प्रॉब्लम्स रही उनके बारे में। लेकिन इस साल जो उनकी जीत रही वो टोटल टोटल जो था वो उनकी जो क्राफ्ट है, उनका जो स्किल है उसके ऊपर रही, यानी कि उन्होंने अपने आप को और पॉलिश करा जो कि देखने लायक था, ठीक है, बड़ा ही मेस्मराइजिंग व्यू था। इसके अलावा जो ज़रीन है बहुत बहुत ही फियर्स एक फाइटर है, है ना, बहुत ही अच्छी उम्दा फाइटर है। और इसके अलावा मेल फीमेल चाहे बॉक्सर कोई भी हो, ज़्यादातर जो रिकग्निशन है वो हैदराबाद से आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा ये बोलते हैं कि जो मेंस बॉक्सिंग है वो जो है पिछले मतलब 2008 में जब विजेंद्र सिंह ने ब्रॉन्ज मेडल जीता था ओलंपिक में, उसके बाद से कुछ खासा प्रदर्शन नहीं कर पाई, ठीक है। लेकिन अभी हम 2024 की प्रिपरेशन कर रहे हैं, वर्ल्ड चैंपियनशिप जो ये चल रही है, तो इसमें विमेन जो है वो बड़ा ही एकदम इंडिया का एकदम शाइनिंग स्टार जैसे नज़र आ रही हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे रही हैं, Medals जीत रही हैं, ठीक है। और इंडिया में ओलंपिक्स में भी जो विमेन बॉक्सर्स हैं या विमेन हैं उन्होंने ज़्यादा मेडल जीते हैं मर्दों के मुकाबले। फिर वो ये भी कहते हैं कि जो विमेन बॉक्सिंग का जो गेम है वो काफ़ी मेस्मराइजिंग है, देखने योग्य है, दर्शनीय है, ठीक है। तो अब इन्हीं इन्हीं के ऊपर दारमदार है सारा। और फिर मेंस में कौन किनका नाम ले रहे हैं कि नीरज चोपड़ा को छोड़ दें तो ज़्यादा कुछ दिखाई नहीं दे रहा, विमेन की तरफ ही ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो ये सारा का सारा ये पैसेज है, बहुत ही उनने प्रेज़ करा है मैरी कॉम के गेम को भी कि उनने किस तरीके से ओपन कर दिया। उसके अलावा उनने इस चीज़ को भी प्रेज़ करा है कि विमेन बॉक्सिंग जो है वो किस तरीके से आउटशाइन कर रही है मेन बॉक्सिंग को, ठीक है। बॉक्सिंग एक ऐसा स्पोर्ट है, ठीक है, जिसको माना जाता है कि मर्दों का खेल है, ठीक है, औरतें नहीं, मेंस गेम औरतें नहीं कर सकती, लड़कियां नहीं कर सकती। होते हैं ना कुछ गेम लड़कियों की खेलने वाली चीज़ थोड़ी है, तुम जाओ घर में ये करो वो करो फलाना करो, ऐसे जो हमारी ऑर्थोडॉक्स मेंटेलिटी है। तो बॉक्सिंग तो एक पूर्ण रूप से पुरुष प्रधान गेम रहा है, ठीक है। लड़कियों को इतना स्ट्रॉन्ग को भी माना नहीं जाता कि वो किसी को पंच भी मार सकती हैं।
ठीक है? लेकिन उसमें अगर विमेन अपना इतना नाम कमा रही हैं कि मर्दों ने 2008 में जीता था लास्ट मेडल, ठीक है, उसके बाद लेकिन अभी जो विमेन है वो इस तरह मेडल पे मेडल जीते जा रही हैं, तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है और इसकी उन्होंने बहुत प्रशंसा भी करी है, ठीक है, बहुत तारीफ़ करी है और होप दिखाई है जो इंडियन वुमेन बॉक्सिंग है उसकी तरफ में बहुत ज़्यादा, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, which of the following statement is correct with respect to the passage Mary Kom won won a record sixth world championship gold five years ago. पाँच साल पहले उन्होंने सिक्स्थ वर्ल्ड कप चैंपियनशिप जीती थी, गोल्ड मिला था उनको, सही है ये statement. Men's boxing in India has consistently outperformed women boxing, कि मेन बॉक्सिंग जो है वो लगातार विमेन बॉक्सिंग से ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देती आ रही है, तो ये तो गलत है, हमने पढ़ा कि विमेन बॉक्सिंग जो है वो उनको आउट परफॉर्म कर रही है। Mary Kom's retirement mark the end of successful women boxing in India, कि मैरी कॉम के रिटायरमेंट के बाद में हमें कोई भी सक्सेसफुल वुमेन बॉक्सर नहीं मिली, ये भी गलत है। हमने पढ़ा अभी कि काफ़ी सारे वुमेन बॉक्सर आई हैं और जिसमें अभी हाल फिलहाल में जो ये बॉक्सर्स हैं, जरीन है या फिर लिनोवा लिनोवोहा है या फिर दूसरे बॉक्सर्स हैं, ये बहुत अच्छा गेम खेल रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा Medals इन्होंने जीते हैं। हालांकि उनका फर्स्ट मेडल ही है नीतू का, but still she is a very good boxer और हमें दिखता है कि आगे आने वाले सालों में बहुत अच्छे हमारे पास गेम्स हैं। Nikhat Zareen has won two world championship golds. अब निखत जरीन का हमने पढ़ा ना कि पिछले साल, पिछली वाली जो उनकी परफॉर्मेंस थी वो उन, ज़्यादातर उनके करियर के ऊपर ध्यान ना देके लोगों ने किसके ऊपर ध्यान दिया, उनकी जो लाइफ स्ट्रगल्स रही, हर्डल्स रहे जिनको पार कर कर सामने आई है ना, गेम खेला उसके ऊपर। लेकिन इस साल उन्होंने अपने गेम का लोगों को दीवाना बना दिया, तो डेफिनेटली वो दो वर्ल्ड चैंपियनशिप गोल्ड्स जीत चुकी हैं। तो फर्स्ट स्टेटमेंट और फोर्थ स्टेटमेंट सही है सिर्फ, which means option B is correct. How has the performance of Indian women boxers impacted the visibility of women's boxing in India? तो विमेन बॉक्सिंग अब कैसी हो गई है, दर्शनीय हो गई है, देखने योग्य हो गई है कि बड़ा उसके अंदर हमें इंटरेस्ट आता है, अब हम बड़े रुझान के साथ देखते हैं विमेन बॉक्सर को, ठीक है। तो जो विमेन बॉक्सिंग की जो बॉक्सर्स की जो परफॉर्मेंस थी उसका ये इम्पैक्ट पड़ा, उसका ये प्रभाव पड़ा कि अब लोग इसको ज़्यादा देख रहे हैं, ठीक है, ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। तो डिक्रीज्ड इंटरेस्ट इन स्पोर्ट्स की अब इसकी वजह से विमेन बॉक्सर्स का ये प्रभाव पड़ा कि अब लोगों का खेलों की तरफ रुझान ही नहीं रह गया, बल्कि गलत है, वो बॉक्सिंग की तरफ भी ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हैं, खेलों को तो छोड़ो बॉक्सिंग की तरफ भी काफ़ी अट्रैक्ट हो रहे हैं। गेन्ड ग्लोइंग विजिबिलिटी, बड़ा ही चमकदार उनकी विजिबिलिटी हो गई कि हर पन्ने पे वही दिखते हैं, हर चैनल पे वही दिखते हैं, है ना, बड़ा अच्छा इम्पैक्ट हो गया।
तो ये तो सही है, लोग अब उसको देखना चाह रहे हैं। रिमेन्ड अनचेंज कि कुछ प्रभाव नहीं पड़ा वुमेन बॉक्सर्स के अच्छे परफॉर्मेंस का, कुछ प्रभाव नहीं पड़ा। लोग पहले भी यही सोचते कि लड़कियाँ कहाँ कुश्ती करेंगी, लड़कियाँ कहाँ बॉक्सिंग करेंगी, और अभी भी वो वही सोचते हैं, ठीक है। तो ये भी गलत है, हमने देखा मैरी कॉम ने ही रास्ता खोल दिया है, ठीक है। Overshadowed by men's boxing, कि वो मेंस बॉक्सिंग के नीचे दब के उनकी परछाई बन के रह गए, उनके नीचे दब के रह गए हैं मेंस बॉक्सिंग के, यानी कि मेंस बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और उनके सामने वुमेन्स दिख ही नहीं रही हैं, ठीक है। तो ये भी गलत है। So option B is correct. Who is considered the ultimate icon of Indian boxing and brought relevance to women's boxing in India? कौन माना जाता है अल्टीमेट आइकन वुमेन बॉक्सिंग का? ऑब्वियसली मैरी कॉम, ठीक है। Who else? Mary Kom. So option C is correct. What tone does the passage convey regarding the current state of women boxing in India? कि महिला बॉक्सिंग की करंट स्टेट जो है उसके ऊपर इनकी क्या टोन है? तो हमने देखा कि उनने काफ़ी उनकी प्रशंसा करी है, काफ़ी उनके लिए कि हाँ जी आगे हम अब पेरिस ओलंपिक में भी हम अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं, हमने बहुत अच्छा परफॉर्म करा है। मैरी कॉम ने एक बहुत पॉजिटिव रास्ता खोल दिया, महिलाओं के हर्डल्स आधे से ज़्यादा हटा दिए बॉक्सिंग की तरफ, और उन्होंने महिलाओं ने उसका फल भी दिया, ठीक है। यानी कि मैं, जो मैरी कॉम ने इतना स्ट्रगल करा अपनी लाइफ में विमेन बॉक्सिंग को आगे लाने में, उन्होंने जो मेडल्स लिए, तो महिलाओं ने उनकी जो भी आगे की जनरेशन आने वाली थी उनसे जो भी उनने उम्मीदें रखी थी उन पर खरी भी उतरी, तो काफ़ी उनके प्रशंसा करी, काफ़ी ऑप्टिमिज्म दिखाया, ठीक है। तो ये बड़ा ही ऑप्टिमिस्टिक था। Okay, according to the passage what is the main theme regarding women's boxing in India? तो क्या विमेन बॉक्सिंग की मेन थीम क्या थी? कि विमेन बॉक्सिंग अच्छा परफॉर्म कर रही है, है ना, और मैरी कॉम ने रास्ते खोल दिए, और मैरी कॉम के बाद से ही वुमेन बॉक्सिंग काफ़ी अच्छा, इतना अच्छा परफॉर्म करे कि उनके, उनकी शैडो में अब मेंस मेंस बॉक्सिंग दिखाई नहीं दे रही है ना, इतना अच्छा परफॉर्म करे। The decline of women's boxing after Mary Kom's retirement, की मैरी कॉम के रिटायरमेंट के बाद में विमेन बॉक्सिंग जो है वो डिक्लाइन कर रही है, यानी कि उसका स्तर नीचे गिर रहा है। तो ये तो बिल्कुल गलत है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। The success and growing prominence of women's boxing in India, कि विमेन बॉक्सिंग की सक्सेस और कितना उनका प्रभाव बढ़ रहा है, कितना अच्छा परफॉर्म कर रही हैं महिलाएँ, ठीक है, इंडिया में, तो ये सही है बिल्कुल। The comparison women's boxing with other sports in India.
<clears throat> तो अदर स्पोर्ट्स के साथ में तो इसको कहीं भी कंपेयर नहीं करा गया, लेकिन हाँ मेंस बॉक्सिंग के साथ में ज़रूर कंपेयर करा, तो ये तो बिल्कुल गलत है, अदर स्पोर्ट्स का तो यहाँ पे जिक्र भी नहीं आया। The lack of support for women's boxing in India, कि विमेन बॉक्सिंग को हिंदुस्तान में इतना सपोर्ट नहीं किया जा रहा। लेकिन हमने देखा कि मैरी कॉम के बाद में, हो सकता है मैरी कॉम ने शुरुआती दिनों में बहुत स्ट्रगल किया, जैसे कि हमने उनकी मूवीज से भी देखा कि इतना ज़्यादा उनको नहीं प्रोत्साहन मिलता था, जो प्रियंका स्टारर मूवी थी तो उसमें हमने ये चीज़ देखी है ना। बाकी मैरी कॉम ने अपने लाइफ इवेंट्स शेयर करे हम लोगों के साथ में, तो उन्होंने बताया, बट अब जो है उनके बाद में काफ़ी सपोर्ट मिलता है लोगों को, राइट, क्योंकि उनने उस चीज़ को ये बता दिया कि हम महिलाएँ किससे कम नहीं हैं, हम इस फील्ड में अच्छा कर सकती हैं, स्पोर्ट को भी हम बेहतर कर सकती हैं। So option B is correct. Given below are four sentences, three of which are jumbled. Pick the option that gives the correct order. The shelves in the library were filled with thick volumes, dictionaries, encyclopedias and other references. तो बोला तीन ही है, यानी कि फर्स्ट वाले तो यहीं पर आनी चाहिए थी, इसके बाद देखते हैं। This shelf was quite high and out of his reach. बोल रहे कि जो शेल्फ्स थी लाइब्रेरी में वो सारी की सारी मोटी मोटी किताबों से, डिक्शनरी से, इंसाइक्लोपीडिया से और अदर रेफरेंस बुक से भरी पड़ी थी, ठीक है। अब ये किसी शेल्फ का जिक्र कर रहे हैं कि ये जो शेल्फ थी ये काफ़ी ऊँची थी, ठीक है, और उसकी पहुँच से दूर थी। तो this shelf बोला, यानी कि इसका पहले कहीं जिक्र हो चुका है, तो ये तो सेकंड स्टेटमेंट नहीं आ सकता कि यहाँ पे हमने this shelf नहीं सुना, पढ़ा, राइट। और out of his reach, his यानी कि यहाँ पे प्रोनाउन यूज हुआ है, that means noun कहीं पे यूज हुआ होगा, ओके। किसकी रीच, his तो बता दिया कि उसकी रीच से पहुँच से दूर थी, कोई पुरुष है, ठीक है, आ, मेल है, उस ये तो पता चल गया, लेकिन कौन है नहीं पता चला। So he had to fetch a ladder to pick a book that interested him. तो उसको सीढ़ी लेकर आनी पड़ी ताकि वो वो बुक निकाल सके जिसमें उसको इंटरेस्ट आ रहा है। Ritesh found nothing that interested him until he came to a small section on photography, which was one of his hobbies. बोले रितेश को जो पूरी बुक्स से, जो शेल्फ्स बुक से भरी हुई थी उनमें उसको किसी में भी इंटरेस्ट नहीं आया। कब तक? जब तक उसे एक वो सेक्शन नहीं मिला जहाँ पे फोटोग्राफी से रिलेटेड बुक्स थी जो कि उसकी हॉबी भी है, ठीक है, यानी कि फोटोग्राफी उसकी हॉबी है। तो ये हो गई हमारी सेकंड स्टेटमेंट, क्योंकि शेल्फ से भरी हुई बुक्स में रितेश को कुछ भी पसंद नहीं आया। Unfortunately as he was climbing down the ladder, तो फिर ये हो गया कि जब वो सीढ़ी से नीचे उतर रहा था, सीढ़ी पहले कहाँ आई? यहाँ पर आई कि वो सीढ़ी लेकर आया। सो बी जो है वो थर्ड स्टेटमेंट होगी एंड डी जो है वो फोर्थ स्टेटमेंट होगी, यानी कि ये बन जाएगा ए C B D, A C B D, option A is correct. ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं। To pick, uh, to spend the waiting hours at airport, I walked into the bookstore and bought some magazines. कि अब एयरपोर्ट में मैं टाइम से पहले, आपको पता है वहाँ पे रिपोर्ट करना पड़ता है दो घंटे चार घंटे पहले, राइट। तो अब मैं पहुँच तो गया वहाँ पे, लेकिन अब अपना टाइम कैसे पास करूँ, तो मैं पास में जो बुक स्टोर था मैं वहाँ तक गया, ठीक है, और मैंने कुछ मैगजीन्स खरीदी। Okay, it was Parth an old friend. अब ये पार्थ आया तो it was से शुरू हो रहा है, that means Partha, वहाँ पे मुझे पार्थ दिखा, लेकिन कहाँ पे दिखा है ना, वो पार्थ था, कौन था पार्थ, क्या जिक्र हुआ इसके बारे में, यानी कि उसके बारे में पहले कुछ जिक्र हुआ है। I had hardly turned a few pages of magazine when I felt a hand on my shoulders. मैंने अभी कुछ ही पन्ने पलटे थे मैगजीन के जब मुझे एक हाथ महसूस हुआ अपने कंधों पे, यानी कि यहाँ पे ये पार्थ का जिक्र हुआ, जब उसने मुड़ के देखा तो वो कौन था, पार्थ था, एक मेरा पुराना दोस्त। Then I found a comfortable seat and sat down to read. यानी कि जब उसने मैगजीन खरीदी उसके बाद उसने एक कंफर्टेबल जगह ढूंढी, सीट ढूंढी और वहाँ पे पढ़ने बैठ गया। ठीक है, ये हो गया सेकंड स्टेटमेंट। उसके बाद अभी मैंने कुछ ही पन्ने पलटे थे कि मुझे एक हाथ अपने शोल्डर्स पे महसूस हुआ। जब मैंने देखा तो वो हाथ किसका था, पार्थ का था, जो कि मेरा एक पुराना दोस्त था। ठीक है, यानी कि A D C B, A D C B, option C is correct. In the following question the sentence has been given in active या पैसिव वॉइस. ठीक है, या तो एक्टिव में दिया है, पैसिव में दिया है। Out of four alternatives suggested, select the one which best expresses the same sentence in passive और एक्टिव वॉइस. यानी कि अगर एक्टिव में दिया है तो उसको पैसिव में कन्वर्ट करना है, पैसिव में दिया तो उसको एक्टिव में कन्वर्ट करना है। ठीक है, please come down for breakfast. ठीक है, सिंपल सा है, please come down for breakfast. आपने किसी को बोला कम डाउन, तो हम क्या बोलेंगे, you are requested to come down for breakfast. Okay, कि हमने क्योंकि यहाँ पे प्लीज यूज करा तो ये रिक्वेस्ट हो गई। ओके, तो क्या बन जाएगा, you are requested, requested. ठीक है, और किस लिए रिक्वेस्ट करिए उनको कि कम डाउन फॉर ब्रेकफास्ट। तो क्यों करी, किस चीज के लिए रिक्वेस्ट करिए, तो to come down for breakfast. Okay, तो you first statement requested, you are requested से स्टार्ट है, गलत है, you are requested होना चाहिए, you are request, request है, ठीक है, रिक्वेस्टेड होना चाहिए, चेंज होएगा टेंस में, तो you are requested to come down for breakfast, option C is correct.
There are three important things to keep in mind while trekking. ये ट्रैकिंग करते दौरान तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपके दिमाग में होनी चाहिए, ठीक है। तो अब तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं टू कीप इन माइंड, तो there are three important things to be kept in mind while trekking. Okay, there are three important things keeping in mind, ये भी गलत है। There are three important things to be keep, keep का केप्ट होगा, चेंज होगा टेंस, ठीक है। There are three important things to be kept in mind while trekking, option C is correct. In the following questions, a sentence has been given in direct या indirect speech. Okay, out of four alternatives suggested, select the one which best, best expresses the same sentence in indirect to direct speech. Indirect और डायरेक्ट, यानी कि डायरेक्ट स्पीच में दिया तो इनडायरेक्ट में चेंज करना है, इनडायरेक्ट में दिया तो डायरेक्ट में चेंज करना है। Okay, I said to my brother please do not disturb me. तो अब मैंने अपने भाई से बोला प्लीज, यानी कि रिक्वेस्टेड हो गया, I requested my brother not to disturb me. Okay, I requested my brother not to disturb me. Fine, पहला स्टेटमेंट देखते हैं, I requested my brother not to disturb me, पहला ही सही है। Okay, so option A is correct. My friend said to me I am learning Hindustani music. मेरे फ्रेंड ने मुझसे कहा कि मैं हिंदुस्तानी म्यूजिक सीख रहा हूँ या सीख रही हूँ, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, मेरे फ्रेंड ने मुझसे कहा यानी कि उसने मुझे बताया, तो my friend told me that she was learning Hindustani music. Okay, my friend told me that she was learning Hindustani music. इसमें भी ऑप्शन ए ही करेक्ट है, ठीक है, तो option A is correct. In the following questions, out of the four alternatives, choose the one which can be substituted for the given words sentence. ठीक है, यानी कि कुछ सेंटेंस दिए हैं, वर्ड्स दिए हैं, यानी कि, अ, वन वर्ड आंसर चाहिए हमें कि इसको वन वर्ड में क्या बोला जाता है। इनकेपेबल ऑफ बीइंग जस्टिफाइड और एक्सक्यूज्ड, ठीक है, एक्सक्यूज नहीं किया जा सकता, यानी कि इनएक्सक्यूजेबल यानी कि माफ़ नहीं किया जा सकता, माफ़ी योग्य नहीं है, ठीक है, क्षमा योग्य नहीं है, ओके, बहाने बनाने योग्य नहीं है, तो इनएक्सक्यूजेबल। ओके, पार्टिसन मतलब होता है कि इनएक्सक्यूजेबल मतलब होता है वही कि इनकेपेबल ऑफ बीइंग जस्टिफाइड और एक्सक्यूज। पार्टिसन मतलब होता है कि, अम, कोई एक ऐसा व्यक्ति जो मतलब दूसरे के ना बिना सोचे समझे कि ये सही है गलत है, इसने क्या बोला, नहीं, बस साथ देना है तो देना है, भेड़ चाल। अगर सब लोग बोल रहे हैं कि जैसे हम कई बार न्यूज़ में देखते हैं ना कि लोग धरने पे चले होते हैं लेकिन उनको पता नहीं होता कि वो धरना किस चीज़ का हो रहा है, हाथ में होर्डिंग पकड़ा है, बोर्ड पड़ा पकड़ा है, लेकिन उनको पता नहीं है कि धरना किस चीज़ का हो रहा है। जब फिर न्यूज़ एंकर्स उनके से जाके पूछते हैं तो उनको पता नहीं होता, फिर वो ये बोलते हैं कि हमारे नेता हैं जी, हम तो इन्हीं को सपोर्ट करते हैं तो हम तो आ गए, है ना। तो वो कौन है? पार्टिसन्स। पेनिनसुला, पेनिनसुला हम सबको पता है क्या होता है, हमने ज्योग्राफी पढ़ी है। देखो क्या होता है पेनिनसुला, कि एक ऐसी जगह जो पानी से घिरी हुई हो हर तरफ से, राइट, पेनिनसुला बोलते हैं। एमेरिटस मतलब कि अम, कोई ऐसा पर्सन जिसको अम, बाइज्जत उनकी नौकरी से रवाना किया गया हो, यानी कि सपोज करो कि आपके फादर आर्मी में है, नेवी में है, एयरफोर्स में है, अ, किसी भी एसबीआई में है, पीएनबी में है, बैंकिंग सेक्टर में है, पी पीएसयूज में है, ठीक है, उनको जब उनकी टर्म पूरी हो जाएगी तो उनको क्या बाइज्जत उनकी नौकरी से हटाया जाएगा ना, मतलब उनको एक फेयरवेल दिया जाएगा एक अच्छे तरीके से, प्रॉपर तरीके से उनके, क्योंकि अब उनका टर्म पूरा हो चुका है, उनका काम खत्म हो चुका है, ठीक है, साठ साल, fifty eight, fifty nine, sixty वो कर चुके हैं पूरा। या फिर अगर वो वॉलंटरी रिटायरमेंट भी लेते हैं तो भी वो बाइज्जत अपनी जगह से छोड़ के जाएँगे, राइट। तो यहाँ पे option A inexcusable is the answer. Act of forecasting by examining present conditions, ठीक है। ओडे, ओडे का मतलब होता है एक ऐसी पोएम जो किसी की प्रशंसा में कही गई हो, ठीक है, किसी की प्रशंसा में कही जाने वाली पोएम, जैसे झांसी की रानी पोएम है, खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी, वो क्या है, वो एक ओडे है, ठीक है। नॉक्टर्नल, नॉक्टर्नल मतलब होता है निशाचर, नॉक्टर्नल एनिमल मूवी भी आपने अगर देखी हो तो, ठीक है। तो ये क्या होता है, निशाचर प्राणी जो रात को चरने वाले, रात को विचरने वाले होते हैं। प्रोग्नोस्टिकेशन, प्रोग्नोस्टिकेशन का मतलब होता है act of forecasting by examining present condition, यानी कि अभी के हालात को देख के आगे की भविष्यवाणी करना, ठीक है। जैसे मम्मी पापा बोलते हैं ना, तू अगर इसी हिसाब से फ़ोन देखेगा या देखेगी तो तू नहीं पास होना, तो वो उनने क्या हमारा भविष्य बता दिया है। जैसे कभी हम ज़्यादा टीवी देख रहे होते हैं तो पापा अचानक से, मैं एक काम करता हूँ, मैं एक रेड़ी लगा देता हूँ, रेड़ी खरीद लेता हूँ, ठीक है। तो हम पूछेंगे क्यों, क्योंकि तुमने पढ़ना तो है नहीं, तो तुमने रेड़ी लगानी है। वो ऐसे ही बोलते हैं ना पेरेंट्स, वो क्या कर रहे हैं, वो हमारा भविष्य डिफाइन कर रहे हैं क्योंकि हम आज जो कंडीशन काम कर रहे हैं उसके बेसिस पे, ठीक है। तो option C is correct. Proselyte, इसका मतलब होता है कि कोई ऐसा व्यक्ति जो किसी पर्टिकुलर, जैसे आपकी कोई धारणा है जैसे आप सपोज करो कि कोई व्यक्ति है, वो आपको परसुएड कर रहा है, आपको मनाने की कोशिश कर रहा है कि आप मेरा धर्म अपना लो, ठीक है, इसमें ये ये फ़ायदे हैं, देखो हमारे गुरु ऐसे थे वैसे थे, हमारे गुरु इतने अच्छे थे, हमारे गुरु ऐसे थे, ये बताते थे। तो वो क्या कर रहा है, वो आपको परसुएड कर रहा है, वो आपको मनाने की कोशिश कर रहा है, आपको हर तरीके से रिझाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। किस लिए? क्योंकि वो चाहता है कि आप उसका जो मानना है, उसका जो बिलीफ है, उसको आप मान्यता दें, आप उसको मानें, ठीक है। यूजुअली गर्ल्स के साथ में होता है आफ्टर मैरिज उनको हस्बैंड के या इन लॉज वाली साइड की चीज़ें माननी पड़ती हैं। हालाँकि हो सकता है कि वो ऐसी लड़की ना हो कि उनको मानना सही लगे या फिर तो उन, लेकिन उनको वो सारे रिचुअल्स भी करने पड़ेंगे सब कुछ। क्यों? क्योंकि उनको परसुएड किया जाता है कि अब यही आपकी लाइफ है, you have to live like this, ठीक है। Food agrees with one's taste, ऐसा खाना जो दूसरे के स्वाद को भाए, यानी कि दूसरे के स्वाद अनुसार हो, ओके। आ, जैसे आ, नमक कोई लोग कम खाते हैं, कोई ज़्यादा खाते हैं, राइट। तो अगर आपने खाना बनाया है और उसमें नमक जो आपके काउंटर पार्ट आपके साथ बैठे हुए हैं खाने के लिए उनके अकॉर्डिंग है, तो that is food agrees with one's taste, यानी कि वो उनके स्वाद के अनुसार मैच कर रहा है, ओके। एक्चुअरी, एक्चुअरी वो व्यक्ति होता है जो प्रीमियम वगैरह कैलकुलेट करता है, ठीक है, यानी कि कितनी किश्त बनेगी, कितना इनका प्रीमियम बनेगा, वो कैलकुलेट करने वाले व्यक्ति को बोलते हैं एक्चुअरी। कार्निवोरस, वो जानवर जो मांस खाते हैं, यानी कि मांसाहारी, ठीक है। पैलेटेबल, पैलेटेबल का मतलब यानी कि food agrees with one's taste, वो खाना जो दूसरे के स्वाद अनुसार हो, ठीक है। प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल मतलब एक सेट ऑफ रूल्स कि अगर आप ऑफिशियली आपको यानी कि आधिकारिक तौर पे आपको किस तरीका का व्यवहार करना चाहिए, ठीक है। तो option C palatable is correct. Choose the alternative which best expresses the meaning of the idiom or phrase. Our leader does not make false promises, he walks the talk. ठीक है, यानी कि हमारे जो नेता हैं वो कोई भी झूठे वादे नहीं करते, वो जो कहते हैं वो करते हैं। एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दिया फिर मैं अपने आप की भी नहीं सुनता, राइट। तो वो क्या है, वो जो कहते हैं वो करते हैं, यानी कि जो उनने बात कही है वो वो करके दिखाएँगे, okay. So to talk while walking, यानी कि चलते चलते बात करना। तो अगर आप ऊपर से देखेंगे तो यही लग रहा है चलते चलते बात करना, वॉक the talks, यानी कि चलते चलते बात करना, बट ये इसका मीनिंग नहीं है। टू मेक एम्प्टी प्रोमिसेस, यानी कि झूठे वादे करना, खोखले वादे करना। टेकिंग अ लॉन्ग वॉक, दूर लंबे दूरी तक चल के जाना, यानी कि लॉन्ग वॉक के लिए जाना। To do what one says, यानी कि वो करना जो वो कहते हैं। So option D, to do what one says is correct.
He does not have money to pay back the loan. उनके पास पैसा नहीं था कि वो लोन पे कर सके। He is in a tight corner. In a tight corner मतलब देखो, अगर आपके पास पैसा नहीं था कि आप लोन पे कर सके, आपकी स्थिति खराब है, आप परेशानियों से जूझ रहे हैं। तो, तो यहाँ पे क्या है, he is in tight corner, यानी कि वो डिफिकल्ट सिचुएशन में है, परेशानियों से जूझ रहा है, तो in a difficult situation. Okay, hiding in the house कि घर में छुपा हुआ है, इन अ प्रिजन कि वो किसी जेल में है, बीइंग बैंकरप्ट कि वो, अ, उनका दिवालिया निकल चुका है, उनके पास पैसा नहीं है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए कि वो डिफिकल्ट सिचुएशन से जूझ रहे हैं is the correct answer. It was getting dark and I was hoping against hope that I would get a lift to go home. बहुत अंधेरा हो चुका था, हो रहा था, ठीक है, और मैं ना उम्मीद होके भी उम्मीद कर रहा था कि मुझे घर पहुँचने के लिए लिफ्ट मिल जाए, ठीक है। यानी कि सपोज करो, एग्ज़ाम का ही एग्जाम्पल देती हूँ, मेरे साथ ये चीज़ हुई है। किसी एग्ज़ाम में मैंने पहले बहुत पढ़ाई करी थी, अच्छे से सारा, अ, ट्यूशन्स वगैरह, सारा अपना, अ, सारा काम किया, लेकिन एग्ज़ाम के दौरान क्या हुआ, उस ड्यूरेशन में, उस एग्ज़ाम से पहले मैं बीमार हो गई, तो मैं उस टाइम पे नहीं पढ़ पाई। अब उस टाइम पे नहीं पढ़ पाई तो मुझे ये लग रहा था कि शायद मेरा पेपर अच्छा नहीं हुआ, हालाँकि मैं लिख के सब आई थी, बट मुझे ये था कि मेरा पेपर अच्छा नहीं हुआ, ठीक है। और मैं भगवान से प्रार्थना कर रही थी कि भगवान मैं लिख के तो पता नहीं क्या आई हूँ, लेकिन अब फिर भी पास करा देना, ओके। तो वो क्या है कि किया तो कुछ नहीं, फिर भी उम्मीद कर रहे हैं कि कुछ अच्छा हो जाए, ओके। तो not bothered about the outcome. By the way मैं पास हो गई थी, इनफैक्ट फ्लाइंग कलर से पास हुई थी, 50 में से 45 मेरे मार्क्स आए थे। Hoping in a hopeless situation, कि आप बहुत ही, अ, बुरी पस-, परिस्थिति में भी उम्मीद का दामन नहीं छोड़ रहे हैं, ठीक है। बहुत ख़राब स्थिति है लेकिन आप फिर भी उम्मीद बनाए हुए हैं। So it is correct, hoping in a hopeless situation. Becoming totally hopeless, कि आप बिल्कुल अब निराश हो चुके हैं, आपको कोई उम्मीद नहीं है बची है अब, ठीक है। हैव कंप्लीट फेथ, कि आपको पूरा भरोसा है, पूरी उम्मीद है। So option B, hoping in a hopeless situation is the correct answer. Choose the word opposite in meaning to given word. Commencement, commencement होता है किसी चीज़ की शुरुआत करना, स्टार्ट करना, बिगनिंग होना किसी चीज़ की, ठीक है। एम्पावर, एम्पावर होता है आपने किसी को आधिकारिक तौर पे अधिकार दे दिए है ना, ऑफिशियल तौर पे अपने अधिकार दे दिए उनको, ठीक है, वो होता है एम्पावर करना, ऑथराइज करना, परमिट करना। कंक्लूजन, कंक्लूजन होता है अंत, कि अब एंड में ये सारी घटनाक्रम का ये कंक्लूजन निकला, इसका निचोड़ क्या निकला, ये निकला, ठीक है। इन्वेड, जो कि रशिया यूक्रेन के ऊपर कर रहा है, इन्वेजन यानी कि आपको दूसरे के जगह ज़मीन जायदाद का अधिग्रहण करना, ओके। एंड स्टेबिलिटी, स्टेबिलिटी तो आपको पता ही है, बैलेंस बनाना, ठीक है, एक, अ, दोनों तरफ की बराबरी रखना, ठीक है, वो कहता है स्टेबिलिटी। तो कमेंसमेंट अगर स्टार्ट है तो कंक्लूजन क्या है, फाइनल है। So option B conclusion is correct. Valid, valid वही किसी को आधिकारिक तौर पे, अ, मान्यता देना कि ये बिल्कुल वैलिड पॉइंट है, ये बिल्कुल लॉजिकल पॉइंट है, ठीक है। अब ऑपोजिट फाइंड करना ना हमने, तो इसका ये लॉजिकल है तो ऑपोजिट क्या होगा, इलॉजिकल, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। तो इलॉजिकल इसका ऑपोजिट है, जिसका मतलब है बिना सिर पैर का। प्रॉब, प्रॉब मतलब होता है इन्वेस्टिगेशन, किसी चीज में कार्रवाई करना, ओके। कल्प्रिट मतलब होता है मुजरिम, ठीक है। रेकलेस मतलब होता है बड़ा ही वाइल्ड, इररिस्पॉन्सिबल सा उनका रवैया, रेकलेस व्यवहार है उनका, ठीक है, बड़ा ही अजीब जंगली टाइप व्यवहार है या फिर बड़ा ही गुस्सैल स्वभाव है, ओके। सो वैलिड का ऑपोजिट है illogical, option A is correct. Direction in the following, uh, question, choose the word which best expresses the meaning of the given word out of four alternatives. यानी कि चार alternatives में से इस word का meaning कौन सा word बता रहा है, यानी कि synonym. Imperative, imperative का मतलब होता है बहुत ही ज़रूरी, ठीक है, बहुत ही necessary, essential, ठीक है। अनफोल्डिंग, अनफोल्डिंग का मतलब होता है परत दर परत अब नई चीज़ें सामने आ रही हैं, ठीक है, नई चीज़ें क्लियर हो रही हैं, नए नए, अ, कोई केस है उसमें नई नई डेवलपमेंट सामने आ रही हैं, ठीक है। तो अनफोल्डिंग मतलब ये हो गया। कॉम्प्लिकेटेड होता है बड़ा ही उलझा हुआ, उलझन भरा, ठीक है। अनस्टेबल कि वो बैलेंस नहीं है दोनों चीज़ों के बीच में, दो या दो से जितनी भी चीज़ें उनमें बैलेंस नहीं है। Essential, imperative means essential, necessary, essential means necessary, so option D is correct. Disparity, disparity का मतलब होता है इम्बैलेंस, ठीक है, इनइक्वालिटी। अंडरटेक, अंडरटेक क्या होता है कि किसी चीज़ को स्टार्ट करना, किसी चीज़ को बिगिन करना। रिस्टोरेशन, रिस्टोरेशन मतलब होता है, देखो ये बना है दो वर्ड से, री एंड स्टोरेशन, यानी कि आपकी कोई चीज़ चली गई, आपने उसको वापस रिस्टोर कर लिया, ठीक है, आपका डेटा उड़ गया, आपने उसको रिस्टोर कर लिया, ओके, तो वापस कोई चीज़ अपनी जगह पर वापस आ जाना, ठीक है। इंडियन गवर्नमेंट बाहर से चीज़ें रिस्टोर करती है जो वो लोग लेकर चले गए, या किसी की कोई चीज़ खो गई थी, पुलिस ने जानकारी निकाल के उनको उनकी चीज़ लौटा दी, तो अब उनके पास उनकी चीज़ वापस रिस्टोर हो गई। डिस्क्रिपेंसी, डिस्क्रिपेंसी मतलब होता है भेदभाव, ठीक है, अ, जो, जो ये इन्होंने ये स्टेटमेंट दी, फिर बाद में जो इनने मीडिया को, अ, आंसर दिया उसमें और इसमें मेल नहीं खा रहा, ठीक है, बेमेल हो गया, मैच नहीं हो रहा, डिस्क्रिपेंसी यानी कि इस भाषण में और इस स्टेटमेंट में मतभेद है, अंतर है। अंडरटेकिंग, अंडरटेकिंग का मतलब होता है कि अंडरटेकिंग का मतलब होता है कि आप ना कोई ऐसा काम कर रहे हैं, कोई आप काम कर रहे हैं और उसको किसी और ने ओवरटेक कर लिया, ठीक है? यानी कि गवर्नमेंट अंडरटेकिंग होती है कि यानी कि गवर्नमेंट कंपनीज थी, वो अब क्या कर रहे हैं, कोई प्राइवेट फर्म को दे रहे हैं या प्राइवेट अंडरटेकिंग है, यानी कि प्राइवेट फर्म थी उसको वो गवर्नमेंट फर्म ले रही है, खरीद रही है, ठीक है? तो अंडरटेकिंग हो गया कि नहीं, आपने कुछ काम किया उसको अब कोई और ओवरटेक कर रहा है, ठीक है? तो हो गया अंडरटेकिंग। तो डिस्पैरिटी मतलब एकदम इम्बैलेंस, इनइक्वालिटी और डिस्क्रिपेंसी मतलब इम्बैलेंस, दोनों के बीच में मेल नहीं है, ठीक है? So option C is correct. Select the most appropriate option to substitute the underlined segment in the given sentence. इसको चेंज करने के लिए इनमें से कौन सी चीज़ यूज हो सकती है? If there is no need to substitute then select no substitution needed, यानी कि अगर ये सही है तो हमने डी ऑप्शन चूज करना है। She is quite capable to do it, do that, कि वो वो कार्य करने में काफ़ी सक्षम है। तो सक्षम ऐसे यहाँ पे टू do नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा केपेबल ऑफ डूइंग, ठीक है, केपेबल ऑफ डूइंग समथिंग, यानी कि वो सक्षम है ये काम करने में, ठीक है। तो केपेबल विद डूइंग नहीं आएगा, केपेबल फ्रॉम डूइंग नहीं आएगा, capable of doing, option C is correct. Find out the errors if any. His assistants have and are still doing excellent work for the organization. तो उनके असिस्टेंट्स ने क्या, असिस्टेंट्स हैव क्या, उनके असिस्टेंट्स क्या, ठीक है, तो उनके असिस्टेंट ने काम किया है, ठीक है, और अभी भी एक्सेलेंट काम कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन के लिए। तो his assistants have done and are still doing excellent work for the organization. Option A में एरर है। They were having dash, they were having a birthday party at home next week. अब नेक्स्ट वीक का बात आ रही है तो वर हैविंग तो पास्ट टेंस में होता है ना, यानी कि उनके घर में पार्टी थी, ठीक है, वो उस टाइम पे पार्टी कर रहे थे। कब? नेक्स्ट वीक पार्टी कर रहे थे? नहीं। या तो यहाँ पे दो चीज़ें आ सकती हैं, दे विल हैव, ठीक है, दे विल हैव यानी कि वो करेंगे पार्टी, या फिर दे आर हैविंग यानी कि ये भी वही मतलब है कि वो करेंगे पार्टी, फ्यूचर में वो करेंगे पार्टी, और वो फ्यूचर क्या है, नेक्स्ट वीक का फ्यूचर है, ठीक है। तो ऑप्शन ए में एरर है। The first task is provided sufficient arable land to the dispossessed farmers, ठीक है, यानी कि जो फर्स्ट टास्क है वो ये है कि दी जाए सफिशिएंट एरेबल लैंड, यानी कि उपजाऊ ज़मीन दी जाए किनको, उन फार्मर्स को जिनके पास में जगह नहीं है, ज़मीन नहीं है।
तो प्रोवाइडेड की जगह सिर्फ to provide, the first task is to provide sufficient arable land. तो इसमें भी ऑप्शन ए में एरर है। आज के सेशन में इतना ही। सेशन की पीडीएफ और ऑडियो फाइल आपको, अ, Telegram Channel पे मिल जाएगी, ठीक है। आर्ट, अ, जो भी एडिटोरियल है उसका ऑडियो एक्सप्लेन किया गया है शीतल मैम द्वारा, ठीक है। तो काफ़ी आपको हेल्पफुल रहेगा पूरे आर्टिकल को समझने के लिए, वर्ड बाय वर्ड उन्होंने एक्सप्लेन किया है, तो आपकी वोकैब भी अच्छे से इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है। दूसरी चीज़, आप प्ले स्टोर से ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। काफ़ी यूज़र फ्रेंडली ऐप है हमारी और प्ले स्टोर पे अवेलेबल है ईजिली। देखो, आपने कई सारे क्वेश्चन ऐसे देखे, अ, जो फिलर्स वाले होते हैं या फिर सिनोनिम्स एंटोनिम्स वाले होते हैं, तो इनमें आपको प्रिपरेशन का बेस्ट तरीका यही है कि अपनी वोकैब आप अच्छी करें, ठीक है। और वोकैब आपकी अच्छी कैसे होगी, टेलीग्राम पे हर एक एडिटोरियल का, हमारे चैनल पे हम हर एक एडिटोरियल को एक्सप्लेन करने का हमारा बेसिक तरीका ये है कि हम उसकी पूरी वोकैब आपको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। तो अगर आपने वो पूरी की पूरी वोकैब डेली के डेली आप प्रैक्टिस में करते रहेंगे तो आपकी वोकैब ऑटोमेटिकली इम्प्रूव करना शुरू हो जाएगी, ओके। तो इसी बात को ध्यान में रखते रहिएगा। और चैनल सब्सक्राइब करने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा Telegram Channel का। प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करने के लिए भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो that's all. अगर सेशन पसंद आया तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Till then keep learning and keep practicing. Bye bye.